नमस्कार दोस्तों, Gurukul Academy में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, बजट 2021 संसद में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण के द्वारा पेश किया जा चुका है और बजट 2021 से संबंधित टॉप 50 क्वेश्चंस इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं। तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखना और आपसे रिक्वेस्ट है प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में जोड़े ताकि जो भी आपके डाउट है साथ में ही क्लियर होते चले जाएं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर करें। तो चलिएगा फ्रेंड्स, क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, देश का largest online education platform Unacademy railway exams की तैयारी को मजबूत बनाने के लिए कुछ नए बैच लेकर आया है। तो आप लोग फ्रेंड्स आज ही सब्सक्राइब करेंगे और अपने एग्जाम की तैयारी को अच्छे से आगे बढ़ाएंगे। जी फ्रेंड्स, याद रखना सभी बैच को देश के टॉप एजुकेटर्स के द्वारा कंडक्ट करवाया जाएगा। और फ्रेंड्स, सबसे अच्छा मौका है कि एक ही प्लेटफॉर्म पर देश के टॉप एजुकेटर के साथ आप लोग अपने डाउट क्लियर कर सकते हैं। वहीं फ्रेंड्स, आप लोग याद रखना, इनमें से कोई भी प्लान लेते वक्त याद रखना जहां पर अप्लाई कोड का ऑप्शन आएगा वहां आप लोग यूज करना मेरा अनलॉक कोड गुरुकुल। इसके माध्यम से आप लोग 10% एक्स्ट्रा डिस्काउंट पाएंगे। वहीं फ्रेंड्स याद रखना, कॉम्बो ऑफर के लिए आप लोग इनमें से कोई भी प्लान ले सकते हैं। अप्लाई कोड की जगह पे आप लोग गुरुकुल को यूज करेंगे, इसके माध्यम से आप लोग 10% एक्स्ट्रा डिस्काउंट पाएंगे। मेरा प्रोमो कोड है अनलॉक कोड। और फ्रेंड्स, सभी बैच के जो लिंक हैं वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सब कुछ दिया गया है, आप, आप लोग आज से ही एनरोल करेंगे। तो चलिएगा फ्रेंड्स, क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। देखिए, हमारा पहला क्वेश्चन है, बजट 2021-22 कब पेश किया गया है? तो याद रखना 1 फरवरी को सुबह 11 बजे पेश किया गया है, ठीक है ना। बजट 2021-22 वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण के द्वारा, यानी ऑप्शन सी रहेगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट है, बजट 2021-22 किसने पेश किया है? तो वर्तमान वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने पेश किया है बजट 2021-22, ऑप्शन सी रहेगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट है, स्वतंत्र भारत का पहला बजट किसने पेश किया था? तो याद रखना आर के षणमुखम चेट्टी ने पेश किया था स्वतंत्र भारत का पहला बजट, ऑप्शन डी होगा राइट आंसर। नेक्स्ट है, वार्षिक वित्तीय विवरण का जिक्र संविधान के किस अनुच्छेद में है? फ्रेंड्स, बजट से, बजट टॉपिक से हर एग्जाम में एक से दो क्वेश्चन बनते हैं, तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखना। देखिए, वार्षिक वित्तीय विवरण का जिक्र संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया है? तो अनुच्छेद 112 में किया गया है, ऑप्शन सी होगा राइट आंसर, अनुच्छेद 112। नेक्स्ट है, अब तक सबसे अधिक बार बजट पेश करने का रिकॉर्ड किसके नाम है? तो ये है मोरारजी देसाई के नाम पर, यानी ऑप्शन बी होगा राइट आंसर, मोरारजी देसाई। नेक्स्ट है, आजाद भारत का पहला पेपरलेस बजट कब पेश किया जाए, कब पेश किया गया?
कब पेश किया गया? 2021 में। 1 फरवरी 2021 को आजाद भारत का पहला पेपरलेस बजट पेश किया गया वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण के द्वारा, यानी ऑप्शन सी होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट है, बजट 2021 में निर्मला सीतारमण ने किस माध्यम से बजट पेश किया था? तो याद रखना टैबलेट के माध्यम से बजट पेश किया था वित्त मंत्री निर्मला, निर्मला सीतारमण ने। ऑप्शन ए रहेगा राइट आंसर, टैबलेट। तो friends budget made in India, made in India tablet से पेश किया गया था, याद रखना, ठीक है। देखिए वर्ष 2021 का बजट कितने पिलर्स पर आधारित है? कितने पिलर्स पर? छह पिलर्स पर आधारित है, यानी बी रहेगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर, छह पिलर्स। कौन कौन से हैं? पहला है स्वास्थ्य और कल्याण, दूसरा है भौतिक और वित्तीय पूंजी, तीसरा अवसंरचना है, चौथा है आकांक्षी भारत के लिए समावेशी विकास, ठीक है, पांचवा है मानव पूंजी में नवजीवन का संचार करना, वही छठा है नव परिवर्तन और अनुसंधान एवं विकास और न्यूनतम सरकार और अधिकतम शासन, ठीक है। ये छह पिलर्स हैं जिन पर बजट 2021 आधारित है। चलेगा देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, बजट 2021 में पेट्रोल पर कितना कृषि सेस लगाने की घोषणा की है? तो याद रखना दो दशमलव पाँच जीरो, टू पॉइंट फाइव जीरो रुपये प्रति लीटर, यानी ए ऑप्शन हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट है बजट 2021 में डीजल पर कितना कृषि सेस लगाने की घोषणा की गई है? तो याद रखना कितने, चार रुपये प्रति लीटर, ऑप्शन डी होगा राइट आंसर, चार रुपये प्रति लीटर, ठीक है। नेक्स्ट है बजट 2021 में आयकर पर क्या छूट दी गई है? तो फ्रेंड्स कोई बदलाव नहीं किया गया है, अब की बार बिल्कुल सेम है पहले वाला, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट है नेशनल रिसर्च फाउंडेशन पर बजट 2021 में कितना खर्च किया जाएगा? तो पचास हजार करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे नेशनल रिसर्च फाउंडेशन पर, ठीक है, ऑप्शन डी होगा राइट आंसर। नेक्स्ट है बजट 2021 में भारत की कौन सी क्रम की जनगणना डिजिटल कराने का ऐलान किया है? तो सोलहवीं नंबर की जनगणना डिजिटल कराने का ऐलान किया गया है बजट दो हज़ार, 2021 में, यानी ऑप्शन बी होगा राइट आंसर, सोलहवीं जनगणना, याद रखना। नेक्स्ट बजट 2021 में भारत की सोलहवीं डिजिटल जनगणना पर कितना खर्च होगा? कितना खर्च होगा? तीन हजार सात सौ अड़सठ करोड़ का खर्च होगा, ऑप्शन सी होगा फ्रेंड्स राइट आंसर, तीन हजार सात सौ अड़सठ करोड़, ठीक है। देखेंगे नेक्स्ट, बजट 2021 में डिजिटल पेमेंट को बढ़ावा देने के लिए कितने रुपए का प्रावधान किया है? तो ये किया है 1500 करोड़ रुपए का प्रावधान, बी होगा राइट आंसर। नेक्स्ट है, बजट 2021 में आदिवासी इलाकों में कुल कितने एकलव्य कितने एकलव्य स्कूलों का प्रावधान किया गया है? 750 एकलव्य स्कूलों का, ऑप्शन बी होगा राइट आंसर। नेक्स्ट है, बजट 2021 में किस केंद्र शासित प्रदेश में केंद्रीय विश्वविद्यालय स्थापित किया जाएगा? तो लद्दाख के लेह में किया जाएगा, यानी सी रहेगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। देखेंगे नेक्स्ट है, बजट 2021 में भारत में स्वास्थ्य देखभाल के लिए कुल कितने स्वास्थ्य केंद्र बनाए जाएंगे? तो पिछहत्तर हजार कुल स्वास्थ्य केंद्र बनाए जाएंगे, ऑप्शन डी हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट है, बजट 2021-22 में स्वास्थ्य पर कितना खर्च किया जाएगा? अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो सभी लोग फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर करेंगे ताकि कुछ लोग और क्लास में आए, वो भी अपने एग्जाम की तैयारी को अच्छे से आगे बढ़ाएं। देखिए बजट 2021-22 में स्वास्थ्य पर कितना खर्च किया जाएगा? 2.23 लाख करोड़, यानी ऑप्शन बी होगा राइट आंसर, 2.23 लाख करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे स्वास्थ्य पर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, बजट 2021-22 में कोरोना वैक्सीन पर खर्च के लिए कितने रुपए रखे गए हैं? तो याद रखना पैंतीस हजार करोड़ रुपए, यानी ऑप्शन बी होगा राइट आंसर। नेक्स्ट है, बजट 2021-22 में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने किस योजना को मिनी बजट की उपाधि दी है? तो आत्मनिर्भर भारत योजना को, यानी ए ऑप्शन इस क्वेश्चन का होगा बिल्कुल राइट आंसर। नेक्स्ट है, बजट 2021-22 में नया कस्टम ड्यूटी सिस्टम कब से लागू करने की घोषणा की गई है? तो 1 अक्टूबर 2021 को की गई है। ठीक है, ऑप्शन सी होगा राइट आंसर। नेक्स्ट है, बजट 2021 में स्टार्टअप शुरू करने वालों के लिए कब तक कोई टैक्स नहीं देने की घोषणा की है? तो याद रखना 31 मार्च 2022 तक कोई टैक्स नहीं देने की घोषणा की है स्टार्टअप शुरू करने वालों के लिए, ऑप्शन ए होगा राइट आंसर। नेक्स्ट है, बजट 2021-22 में इंश्योरेंस सेक्टर में उनचास प्रतिशत से बढ़ाकर कितने प्रतिशत एफडीआई को मंजूरी दी है? तो ये 74% दी है, तो ऑप्शन सी होगा राइट आंसर 74%। नेक्स्ट है, बजट 2021 में रेल बजट पर कितना खर्च किया जाएगा? तो 1.1, एक दशमलव एक लाख करोड़ रुपए खर्च किया जाएगा फ्रेंड्स रेल बजट पर, यानी ए हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट है, बजट 2021-22 में जल जीवन मिशन पर कितने रुपए खर्च किए जाएंगे? तो दो दशमलव आठ सात लाख करोड़ रुपए, ठीक है ना, two point eight seven lakh crore रुपए खर्च किए जाएंगे जल जीवन मिशन योजना पर, यानी ऑप्शन ए रहेगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। चलेगा देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, देखिए कितने वर्ष से ऊपर पेंशनधारियों को टैक्स से छूट दी गई है? तो फ्रेंड्स याद रखना सेवेंटी फाइव ईयर्स, पिचहत्तर वर्ष से ऊपर के जो व्यक्ति हैं पेंशनधारी हैं उनको टैक्स में छूट दी गई है, तो ऑप्शन सी होगा राइट आंसर 75 ईयर्स। नेक्स्ट है, अगले साल में कितने किलोमीटर सड़कों का निर्माण होगा? तो आप लोग अच्छे से याद रखना 8500, ठीक है ना, साढ़े आठ हजार किलोमीटर, यानी ऑप्शन बी हो जाएगा इस क्वेश्चन का फ्रेंड्स राइट आंसर, साढ़े आठ हजार किलोमीटर सड़कों का निर्माण होगा, ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन बी रहेगा राइट आंसर। नेक्स्ट है, निम्न से किन शहरों में मेट्रो प्रोजेक्ट शुरू किए जाएंगे? तो कोची में शुरू किया जाएगा, चेन्नई में, नागपुर में, यानी ऑप्शन नंबर डी रहेगा राइट आंसर इन सभी में, ठीक है ना, इन सभी में फ्रेंड्स क्या है, मेट्रो प्रोजेक्ट शुरू किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, वित्तीय वर्ष 2022 में कितने प्रतिशत घाटे का लक्ष्य है? तो 6.8% घाटे का लक्ष्य है वित्तीय वर्ष, वित्तीय वर्ष 2022 में, यानी ए रहेगा राइट आंसर 6.8%। नेक्स्ट है, वित्तीय वर्ष 2021 में कितने खर्च का अनुमान है? तो याद रखना 34.5 लाख करोड़ का अनुमान है, ठीक है, यानी ऑप्शन डी रहेगा। वित्तीय वर्ष 2021 में कुल कितने खर्च का अनुमान है? 34.5 लाख करोड़ रुपए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, सरकारी बैंकों के लिए कितनी राशि आवंटित की गई है? तो 20,000 करोड़ रुपए की राशि आवंटित की गई है सरकारी बैंकों के लिए, यानी ए ऑप्शन रहेगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट है, मोबाइल उपकरण पर कस्टम ड्यूटी बढ़कर कितनी हुई है? एक बार आप लोग फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर कर देंगे, ठीक है। मोबाइल उपकरण पर कस्टम ड्यूटी बढ़कर हो गई है कितनी? 2.5%, 2.5% यानी ए ऑप्शन होगा राइट आंसर, ठीक है। नेक्स्ट है, तांबा पर ड्यूटी को घटाकर कितना कर दिया है? तो 2.5% कर दिया है तांबा पर ड्यूटी को घटाकर, यानी ऑप्शन बी हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट है, स्टील पर ड्यूटी को घटाकर कितना कर दिया गया है? तो याद रखना आप लोग स्टील पर ड्यूटी को घटाकर 7.5% कर दिया है, ठीक है, तो ए हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट देखिए, नाफ्टा पर ड्यूटी घटाकर कितने कर दी है? तो 2.5% कर दी है नाफ्टा पर ड्यूटी घटाकर, यानी ऑप्शन बी होगा राइट आंसर।
नाफ्टा की फुल फॉर्म होती है North American Free Trade Agreement, North American Free Trade Agreement. Next है, कितने नए सैनिक स्कूल खोले जाएंगे? तो सौ से ज़्यादा, सौ से ज़्यादा नए सैनिक स्कूल खोले जाएंगे बजट 2021 के अनुसार, यानी ऑप्शन सी होगा राइट आंसर। नेक्स्ट है, रिसर्च फाउंडेशन के लिए कितनी राशि आवंटित की गई है? तो पचास हजार करोड़ रुपए की राशि आवंटित की गई है रिसर्च फाउंडेशन के लिए, ऑप्शन डी होगा राइट आंसर, पचास हजार करोड़। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, कितने स्कूलों को आदर्श विद्यालय बनाया जाएगा? तो पंद्रह हजार स्कूलों को आदर्श विद्यालय बनाया जाएगा। कितने स्कूलों को? पंद्रह हजार स्कूलों को आदर्श विद्यालय बनाया जाएगा, तो बी हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट है, 2023 से 24 में वित्तीय घाटे का अनुमान कितना लगाया गया है? तो थ्री परसेंट, तीन प्रतिशत लगाया है 2023-24 में वित्तीय घाटे का अनुमान, यानी ऑप्शन बी होगा right answer, three percent. Next question है, टैक्स ऑडिट लिमिट पाँच करोड़ से बढ़ाकर कितनी कर दी गई है? तो दस करोड़ रुपए, दस करोड़ रुपए कर दी गई है टैक्स ऑडिट लिमिट पाँच करोड़ से बढ़ाकर, यानी ए ऑप्शन होगा राइट आंसर, दस करोड़, दोगुना कर दिया गया है। नेक्स्ट है, बैंक के डूबने पर ग्राहकों को कितनी राशि प्रदान की जाएगी? तो याद रखना आप लोग, पाँच लाख रुपए की राशि प्रदान की जाएगी बैंक के डूबने पर ग्राहकों को, ए हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट है, किस प्रधानमंत्री ने संसद में पहली बार बजट पेश किया था? तो जवाहरलाल नेहरू ने पहली बार बजट पेश किया था संसद में, यानी ए ऑप्शन रहेगा राइट आंसर, 1958-59 में, याद रखना, ठीक है। नेक्स्ट है, बजट शब्द का अर्थ क्या होता है? तो चमड़े का थैला होता है बजट शब्द का अर्थ, ए ऑप्शन होगा राइट आंसर, चमड़े का थैला। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बजट शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है? तो फ्रेंच भाषा से हुई है, फ्रेंच भाषा से हुई है बजट शब्द की उत्पत्ति, ऑप्शन डी हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट है, भारतीय बजट व्यवस्था का जनक किसको माना जाता है? तो जेम्स विल्सन को माना जाता है भारतीय बजट व्यवस्था का जनक, ठीक है। नेक्स्ट है, भारत में पहली बार बजट किसने पेश किया था? तो ईस्ट इंडिया कंपनी के जेम्स विल्सन ने पेश किया था भारत में पहली बार बजट, ए ऑप्शन होगा राइट आंसर। नेक्स्ट है, भारत में पहला बजट कब पेश किया गया था? तो याद रखना आप लोग 18 फरवरी 1860 को पेश किया गया था भारत में पहला बजट। ए ऑप्शन होगा राइट आंसर, 18 फरवरी 1860। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमारे देश की पहली पूर्णकालिक महिला वित्त मंत्री कौन है? तो निर्मला सीतारमण है हमारे देश की पहली पूर्णकालिक पूर्णकालिक महिला वित्त मंत्री, यानी ऑप्शन बी होगा राइट आंसर, निर्मला सीतारमण। नेक्स्ट है, किस वर्ष का बजट भाषण इतिहास में सबसे लंबा भाषण है? किस वर्ष का? 2020 का जो बजट भाषण था, बजट इतिहास में इतिहास में सबसे लंबा भाषण था, यानी ऑप्शन सी होगा राइट आंसर 2020। देखेंगे नेक्स्ट है, हमारे देश की पहली महिला वित्त मंत्री कौन थी? तो इंदिरा गांधी पहली महिला वित्त मंत्री थी, ऑप्शन डी होगा राइट आंसर, इंदिरा गांधी। ठीक है, और यहाँ पर फ्रेंड्स एक क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क के लिए छोड़कर जाते हैं, प्लीज इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर देना। भारत की पहली महिला प्रधानमंत्री कौन थी? भारत की पहली महिला प्रधानमंत्री कौन थी? प्लीज इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर देना। देखिए, गणतंत्र भारत का पहला बजट कब पेश किया गया था? तो आप लोगों फ्रेंड्स अच्छे से याद रखना कब पेश किया गया था, 28 फरवरी 1950 को पेश किया गया था, यानी ऑप्शन बी होगा राइट आंसर, 28 फरवरी 1950 को पेश किया गया था गणतंत्र भारत का पहला बजट। नेक्स्ट है, लगातार तीसरी बार बजट पेश करने वाली पहली महिला वित्त मंत्री कौन बनी है? तो निर्मला सीतारमण बनी है। लगातार तीसरी बार बजट पेश करने वाली पहली वित्त, पहली महिला वित्त मंत्री, ए ऑप्शन हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट है, भारत के कितने प्रधानमंत्रियों ने प्रधानमंत्री रहते हुए बजट पेश किया था? तो कितने? तीन। तीन प्रधानमंत्रियों ने प्रधानमंत्री रहते हुए बजट पेश किया था, ऑप्शन बी होगा फ्रेंड्स राइट आंसर, याद रखना अच्छे से आप लोग। ठीक है, चलेगा फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। सबसे अधिक बार बजट पेश करने का रिकॉर्ड किस नेता के नाम है? किस नेता के नाम है? तो अच्छे से आप याद रखना मोरारजी देसाई के नाम है, यानी ए ऑप्शन रहेगा राइट आंसर, मोरारजी देसाई। नेक्स्ट है, भारत के तीन प्रधानमंत्रियों ने प्रधानमंत्री रहते हुए बजट पेश किया था, वो कौन कौन है? जवाहरलाल नेहरू, इंदिरा गांधी और राजीव गांधी, यानी ऑप्शन नंबर डी रहेगा राइट आंसर, उपरोक्त सभी। तो फ्रेंड्स ये थे बजट से संबंधित टॉप क्वेश्चंस जो अभी कंप्लीट हो गई हैं। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, सब लोग फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर करेंगे, और जो लोग पहली बार यहाँ आए हैं जल्दी से आप लोग फटाफट चैनल सब्सक्राइब करेंगे, साथ में बेल आइकन पर भी क्लिक करेंगे। तो चलिएगा फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।